ओवे बच्चो क्याल चाल तो भई आज अपन बात करने वाले हैं कि फिजिक्स के प्रश्णों को करने में अगर जादा समय लग रहा है तो हम क्या करें जल्दी कैसे सॉल्व करें फिजिक्स के कोश्चन से हाउ तो ठीक है रही है मतलब मैंने का ना अभी अपनी सीरीज चल र है तो जिसमें अपन बात करें जो जनरल कोई होती है मतलब सबसे जादा पूछे जाने वाली क्योंकि मैं हर मंत में अराउंड ट्वेंटी फिरी सेशन लेता हूं आस्मी एनिधिंग सेशन है जिसमें पूरे इंडिया से कोई भी नीटो जैए असपार आटा कि अपनी कोई नहीं भी लोगों ने जो भी आत्मा यहां पर नहीं है भूली भटकी आई हुई है जिनोंने अभी तक फिजिक्सथा आपको सबस्क्राइब कर लो यहां पर बहुत कोछ है पर जो तुम खुद सकते हुए इसके अलाबा फिजिक्स वेब साइट पर जारू देख लेना है न नीट का और जे ही दोनों का है ना उस material को पहले तो modify कर दिया है नए paper pattern के साब से उसमें जो errors थे उनको correct कर दिया है ना और उनके प्रॉपर सारे DPPs material modules sheet वगरा सब कुछ है ना प्रॉपर uploaded है chapter by हर एक question का return solution वीडियो solution और सारे वीडियो solutions चाहे तो नीट की preparation करो मेरे batches दोनों में और सारे batches quota के best teachers के साथ होते हैं तो उसको follow कर सकते अनकाडमी पर जाके अनकाडमी पर जाओ को मैं तुम्हें अभी है ना नीट के लिए जी के लिए या फिर अभी जो भी 2022 के लिए 2023 aspirant के लिए 2024 aspirant के लिए क्या आने वाला है कौन सी free series आ रही है है ना उन सब के अभी क्या चल रहा है material अभी सारे के सारे अपडेट्स में ही मिलते है ना तो नीट के बच्चों का अलग चैनल है नीट अंडरिस्कोर फिजिक्स आइटी जी के बच्चों का अलग चैनल है आइटी जी अंडरिस्कोर फिजिक्स जिस भी exam की preparation कर रहे हो होती है यह जो लोग इंस्टाग्राम पर फोलो कर सकते ना इसी के साथ जिन बच्चों ने कर ली आए कि उनको फिजिक्स मुझसे ही पढ़ना है तो लोग अनकाडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो मेरा रिफरल कोड है फिजिक्स लाइब इसको यूज करने से तो मैं पूरे ना नीट का सब्सक्रिप्शन लोगे तो फिजिक्स करा ली फिजिसक्रमिंध्स का सब्सक्रिप्शन लोगे तो यूज करके प्षिक्सकिप्श्य सकत से पहले कोई कोई यह तो भी मैसेज कर सकते ना सब्सक्रिप्शन तभी लेना जब हंडेट परशन शोर हो जाओ और इससे तुम्हें 10 परसेंट आप बहुत सारे आते रहेते ना कभी 10 परसेंट कभी 20 परसेंट वगरा भी ओफ हो जाता है तो उसके अपडेट पर भी टेलीग को नहुत वाले हैं तो आधर एक्जाम में तो बहुत सारे परेशन बहूंत सबस्थ करने बात करने वले ना तो जरूरी नहीं है कि मैं बो बोलूँगा जो छो मैं वो बूलूँ को जो एक्चल में रियालिटी है तो उसके लिए तैयार है ना खेर अगर मुझे फॉलो कर रही बाते तो तुम्हें पता ही होंगी तो सबसे मेरी बात समझोंगे बहुत से बच्चे ऐसे होंगे तो जो भी चीज तो पढ़ रहे हो तो पहली बात पढ़ रहे हो तो वह पहली बात पढ़ रहे हो अब एक चीज समझो हो या जो तुम पहले लग जाता है तो अभी 10 कोश्चन हो रहे हैं 15 कोश्चन और तो एक्जाम में फिर इतने सारी कोश्चन हम कैसे कर पाएंगे एक चीज बताओ जब तो मैं नहीं चला पा रहा तो फीचर में कैसे चलाओगा लगा होगा पर जो लोग जो लोग जनको आती है महान के चल और हमाल लेते दो आती हो या बार-बार बार बिरेते फिर दीर चलाना से प्र तुम प्रक्रिस करते गैं चलाओ उया जाया तो इग्जैक्ली सेम चीज होती है 이건 qsh on कर रहे होते हैं किसी भी चीज में और सशेख रहे होता और फिर कोई औहीं सूछ सीख रहे होते है it is not just relatedpy मुझे नहीं पता कि तुमको इस तरी की अभी कैसे सकती है कि अभी अगर मैं एक गंटे में दस कर रहा हूं तो एक्जाम में कैसे करूँगा अभी तु पहली बार कर रहा है इस चेप्टर को तुने पहली बार पढ़ा है तो अभी तुझे समय लगेगा इस चीज को बहुत अ और स्टार्टिंग में जब देखो कोई भी नया चेप्टर चालूगा मालनो रोटेशनल चालूगा है तो स्टार्टिंग में ज्यादा जल्दबाजी मतलो जब तक तुम अटलीस सो कोशन खुद से सॉल्व ना कर लो ना मतलब नोट में जो टीचर ने कोशन करना है वह सब लग उसके बाद मालो DPP और exercise और SC वर्मा अटलीस DPP और SC वर्मा तुम खुछ से सॉल्व ना कर लो तब तक यार यह मसोच नहीं कि मैंने से स्पीड में तब तक स्पीड नहीं आएगी तब तक तुम्हें हर कोशन करने में कुछ कोशन हो सकता है मैंने का ना कोशन भी कोशन कर रहे हैं इतना समय लेखेंगे that is perfectly fine क्योंकि अभी तुम सीख रहे हो क्योंकि अभी तुम सीख रहे हो ना तो अलग होंगे ना हां और कुछ कोशन ऐसे भी हो सकते हैं सी ब्रहा में भी मिलेंगे या फिर कुछ अच्छे कोशन कुछ पर्टिकोल कोशन होंगे DPP में होते है जिन में तुम हो सकता है 15 मिट भी लग जाए तब भी 20 मिट भी ना लग जाए और अगर तुम 20 मिट में सौल कर रहे हो तब भी बड़ी बात है and it will be counted as a success ना तो हर कोशन अपने आप में लग होता है और अभी तुम स्टार्टिंग में सौल कर रहे हो पर जब तुम सौल कर हो जब तक शब्सक्राइब करने का उसवक्त परपस एक्जाम ही नहीं उसवक्त परपस है जो तुमने कॉंसेट्प पढ़ाया गया है करने का परपस होता है जो भी हमने थेरी में पढ़ा है उस सब को एपलाई करना सीख पाए उसको समझ पाए और उसमें बहुत सारे अगर तुमने उसमें जल्दवाजी कर दी ना तो तुम सीखी नहीं पाओगे और फिर चाहिए तुम पांसवे हजार कोशन भी कर लो ना तुम्हें ना करने के बराबर है फिर तुमने चाहिए किती भी मेनद कर लिए उल्टिमेटली तुम्हेरे रैंक घराब हो जाएगी सेल इक्षन नहीं होगा तो इस टार्टिक में पहली बार कोश्ण कर रहे हो ने ढंग से सौल करो हर एक कोश्ण करने के बाद सूचो कि अच्छी क्वाल्टी के कुश्छन करते हो लिए या पिर टीपीपीज हमारे मॉडिल कर रहे हो तो तुम्हें ऐसा फील आएगा हर कोश्ण को सिखा रहा होगा हर कोई ने को सिखा रहा होगा और अच्छे को मार करते हूं चलो ताकि रिबीजन की के दोरान उनको कर सके तो ये चीज़ समझे ना फिर तुम करोगे सर आप स्पीड कैसे बढ़ेगी इस पीड अपने बढ़े गया जब तुमने लेट से रोटेशन में सो कोश्चन कर लिए आप तो मुठा के बाद जब कोश्चन करो को तुम ऑबसर करो तुमारी स्पीड खुद धीरे-धीरे करती जाएगी तुमारी स्पीड है ना तो समझो पहला पॉइंट जो ध्यान रखनाना इंद बिगेनिंग अफ एब्ली चेप्टर फोकस शुड बी ओन डर्निंग कॉंसेप्ट रेक्टिपाइंग मिस्कॉंसेप्ट ना नए कॉंसेप्ट सीखने है और जो सब्चेट को सीखने के लिए सही हो सकती है पर तुमारे चाहिं के लिए सभी नहीं समझो वह कॉंप्पीटिटिव एक्जाम के लिए सभी नहीं है क्योंकि इतना समय नियुक्षा सभी टाइम बहुत लिमिटेड है अमें बहुत कुछ कवर करना होता है तीन सब्चेक्ट ह लोग होता है जेमें लेवल डिसेंट लेवल कोश्चन न तो भाई स्टार्टिग में जब सॉल कर रहे हुए पहली बात तो तुम्हें 30 मिनिट लग सकते हैं तो उसमें तुम्हें तुम्हें आराउं पांच मिनिट भी लगेंगे यह ना पर यह नहीं कि यह तुमने पंदरा म अगली बार क्लास में जाने से पहले 5 य 6 घंट फिर सपता हैं को जो ने हुए कई बार वो हो जाते हैं बहुत सी बार हो जाते हैं अगर फिर भी नहीं होता तो अगले दिन प्लास में जाकर पूछ लो यह चीज जाता उसको प्लेवाइग कर लो है प्र बहुत जादा समय भी नहीं देना हर एक कोश्चन है मनना हर एक कोश्चन आदे गंटे दे रहो पंदा पंदा मिट दे रहो यह भी गलते ना तो तो तुम्हें ध्यान रखाए जन्रली पांच से दस मिनट लगने चाहिए स्टार्टिंग में और बात में वो ताइम कम होगे अपने आप तीन मिनट अब ही तुमने रोटेशन में लेट से डीपी कर लिए एसी प्रमा कर लिए लेट से तुम्हारे रगवाद सो कोश्चन हो गए सो से जाजी हो जाएंगे इतने में पर ठीक हो गया एक सो एक नंबर है ना कुछ कुछ चैप्टर में पचास कोश्चन भी सब्सक्रीशन होते ह या फिर जहां भी तुम पढ़ रहे हो तो उसके बाद तुम कर सकते हैं तुमने सो कोश्चन लेट से सौल कर लिए तुमने डीपीप सौल कर ली पूरी असी प्रमा सौल के लिए अब तुमने पैकेज उठाय ना उसमें एक्सेसाइज बन उठाओ अब तुम टाइम कोशन लो भाई क्योंकि अब तुम सोचो या कि में एक घंटे डिपेंडिंग ओन नीट के हो या जए अगर मालों नीट बाले हो तो एक घंटे में तुम स्टार्टिक में 30 कोशन का टार्गेट ले सकते हैं अभी भी बहुत जादा टार्गेट नहीं नहीं पिर तुम सीखी नहीं अगर बहुत ज्यादा जल्दी भाग जाओगे नहीं स्टार्टि में एक घंटे में 30 का ले लो अगर तुम जेए की ते यारी करो उसके कोशन के लेबल थोड़ा अच्छा होता है एक घंटे में 20 कोशन का टार्गेट ले लिए एकसरसाइस बने अभी तुमनें क्या करना है पिर उसमें क्या करना है कोशन करने का सौलीशन नहीं देखना या फिर आंसर नहीं देखना तुम्हें एक साथ तुमने जितना भी टार्गेट लिया है लेट से उमने 20 कोशन का टार्गे लिए तो सीधा 20 कोशन रो में सॉल्व करो एक डीसंटी स्पीट के साथ बहूत जात बढ़ाते जाओगे ना दीरे दीरे तुम इसको बढ़ाते जाओगे अपने आप स्पीड बढ़ती जाती जाती है इस इस हाओ इड़े बच्चों की गलती के होती है उनके करते हैं थोड़ी दिक्कत आती है फिर हम एक्जाम देते हैं चेक करते हैं इसको इंप्रूब करते हैं आप देखो ना वह सकता है कि तुम जितने कोशन सौल कर सकते हो किसी भी स्टेज ऑफ ताइम में तुम उससे कम कर रहे हो उसका रीजन यह हो सकता है और इंडिल होगा मैक तुम्हें अपना फोकस जो होते हैं ज्यादा फोकस के साथ कैसे पढ़ें तुम्हें बढ़ाना पड़ेगा तो यह द्यान रखो वही है ना क्या तुम अपना टाइम इफीशन्टी यूटिलाइस कर रहे हो या फिर तुम मैंटली लेजी हो इसका सोचने का सबसे आसन तरी हो क्या तो दोनों केस में तुमारी मेंटल की जो इफीशन्सी होती जो फोकस होता है वो बराबर होता है नहीं होता ना हंडेट परशन नहीं होता हुआ मतलब तुम एक्जाम हॉल्मोन तीन घंटे को बहुत अच्छे से उडिलाइस कर रहे हो जो कि तुम घर पे नहीं कर रहे है तुम समझ अब इसका टाइम से रिलेशन नहीं है किसी और से नहीं है इसको बोलते हैं मेंटल लेजीनस हम कहने के लिए तुम मम्मी पापा के सामन गंटे बैठके पढ़ाई करी पर एक्च्वल में 6 गंटे और 5 गंटे भी नहीं करी है तो इसको बढ़ाओ इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रहा है एक मैध़ड होती है जिससे तुम अपनी एफीशन सी चेक कर सकते हो मॉस्टली लोगों की 50% के राउंड होती है अगर प्रिशन सी को इंग्रीज करके तुम जाता सजाधा कोशन कर पाऊगे तुमारे जो बैक लोग हो रहे है बो भी कपर दढ़ जाएंगे एक्सरसाइज नहीं चूटेंगी अगर मालनों अभी सिभी एक्सराइज बन कर पा रहे तो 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 और थी भी कम्रीट कर पाने लगों कर लो, dppb कर लो just same Russell कर लोjen जिएया मेंन के प्रिवसेर कर लो, ó P erro कर लो, यह में के प्रिवसेर कर लो जी एडवांस की प्रिवसेर कर लो फिर रिटोदऄ बिसर कर लो फिर रोटी सॉल लो लो यह एंटना समय कहा होता है वो हमबर रोज़ का रोज़ करें जो बैक्लोग मत होने तो हैं एक प्रियोरेटाइज कर लो वर्क को हैं एक प्रियरेटी ओर होता है मुझे इस ओर में जाना है सब कुछ कोई खतम नहीं कर पाएगा पर एक प्रेयरेटी ओर में रखो कि सबसे पहले यह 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 और इतना मुझे minimum खतम करना है जैसे मैं physics लिए तुम्हें general ही बता सकते हूं कि सबसे पहले priority पर आ जायते हैं तुम्हें नोट्स वो तुम्हें खतम करना ही करना है ठीक है वो छोड़ने नहीं किसी को भी नहीं चोड़ने उसके बाद आती है DPP हरो जो मिल रही है यह minimum लेवल बता हो इतना खतम करना है उसके बाद है न सी बरमा करनी करनी है नीट के बच्चे भी जो अच्छा कोले चाते वो कर सकते है नहीं तो exercise बन है ना जो तुमारा module है उसकी exercise बन है इतना तो सब लोग खतम करो अगर तुम इतना खतम नहीं कर पा रहे हो ना तो यह मिनीमम मैं बता रहा हूं यह नहीं कि छोड़ दो आगर समय बचल रहे तो फाल तू बैठे रहो यह तो मिनीमम में यह priority level बता रहो जो इतना तो सब खतम कर सकते हैं नहीं हो रहा तो थोड़ी बहुत नहीं बहुत सारी जगे तुम लूपॉल शोड़ के रखो जो उनको फिलकर आजा सकता है उनको करो नहीं करो तो नहीं होगा selection नहीं होगा selection उसको खतम करो और यह होती है exercise 2 exercise 3 target तो होना चाहिए और इंडीर ज कोशन जैसे मैं तो class के अंदर करा देता हूँ ना तो at least कोशिज करो कि बहुत सारे previous year के question अभी खतम करते हूँ चलो ना उनको end के लिए मत छोड़ना कई वर end में समय नहीं मिल पाता एक्जाम आजाता है फिर समय नहीं मिल पाता तो खतम करते हूँ चलो तो नीट के अपने आपको खीचो मत हमेशा पुश करते रहो अगर तो इतना सब खतम कर रहे हो तो फिर जेएडवांस के सिंगल करेक्ट भी सारे खतम करने लगो पुश करते रहो अपने आपको तुम्हारा पास जितना समय हो तो में उससे best possible भी उटिलाइस करना है और तुम जितना कर लोगे उतना स्थाथा तुमारी देत्ति रहाएं करेंगी इसमें को ऐसा रूम नहीं कि इतना कर लोगे तो तिर्थी रहा जाएंट यह को शचन बहुत गाटी होते हैं कि मुझे अगर अंडर हंड्र लाना है तो जादा कर लाना है ऐसा कुछ नहीं है हो सकता है को इनसान ज जितना कर सकते हैं उतना आपने आपको पोश्क करो अट-least minimum level पे तो हरे बच्चे को खतम करना है अगर मिनिमम लेवल पे खतम करो हो ना तुम्हारा selection हो जाएगा और तुम उसके बाद जतना जादा करें को इतनी जादा तुमारी रेंक्ट रूप करेंगे तो इसके लाब और और भी कोई क्वेरी हो तो मेरे बहुत सारे अगर तो बागी जो बच्चे पर पढ़ना चाते हैं और कोटा के बेस्ट पढ़ना चाते हैं और लोग अगर तुम पढ़ना अच्छा लगता है करें तो मेरी इड है अगर मेरा कोट रूप कर रहे हैं तो यूजकरने का एंग टेलीग्राम पे मैसेज जरू कर दे ना और अगर सब्सक्रिबिशन लेने से पहले कोई कोई यह तो मुझसे पूर सकते हूं ठीक है और भाई इस सेशन को शेयर करें जो भी तुमारा अच्छे दोस्त भग रहा है जो पढ़ाई के लिए सीरिस है और इस तरी की प्रॉब्लम फेस कर रहा है ना इस तरी की प्रॉब्ल